तो दोस्तो आजम फिर साब के लिए लेकर आए हैं देश दुनिया की तमाम ताजा बड़ी खबरें सबसे पहली बड़ी खर्म में आपको ताएंगे कि इसलाम से गद्दारी करने के आरोप में सीम हैदर के लिए पाकिस्तान की सरकाने फांसी का फंदा किया त्यार भारस से ल भारत की नाइकता देने की गुहार कहा पाकिस्तान गई तो जांगी मारी वहीं आपको ताएंगे दोस्तो की आतं की खालिस्तानी पन्नु ने अमरीका से अमिर्चा को दी जान से मानने की धमकी मोधी सरकार की बड़ी चिंता वहीं आपको उताएंगे दोस्तों कि सी मेहेदर के बाद नेपाल सीमा से चीनी नागरिकने की भारत में घुस्वेट जासूसी के आरोप में बॉर्डर पर बीए सब के जवानों ने किया ग्रबदार वहीं आपको उताएंगे दोस्तों कि उत्तब देश में भीम आर्मी चीफत चंदर सेंकर रावन और आर ऐल्लडी के टिकट पर लड़ेंगे लोगसवा चुनाव वहीं आपको ओताएंगे दोस्तों की लोग सबाब में मोधी सरकार ने दी जानकारी कहा देश में मुसल्मानों की आबादी है 20 करोर तो दोस्तों सबी ख़बरों को आपको एक एकर बताने वाले हैं वीडियो को लाइक कर चैनल को सबस्काइब कर दें इसी वीड़ पर तो दोस्तों अगली ख़बर के और तो पाकिस्तान में सीमेहेदर के लिए फांसी का फंदा हुआ त्यार भारत से लोटते ही पाकिस्तान में सीमेहेदर को दी जाएगी फांसी सी महधर पर तीन गुना करने का आरोप लगाया है सबसे पहला गुना करने का ये आरोप है कि सी महधर पाकिस्तान छोड़कर भारत भागी और भारत में अबैद रूप से रही दूसरा गुना उसने ये किया है कि उसनों इसलाम धर्म छोड़कर हिंदू धर्म अपनाया और तीसरा गुना उसने ये किया है कि उसने हिंदू लड़के से साधी की और पाकिस्तान के लिए गलल गलत बाते गई इसी से नारा जोकर पाकिस्तिन की सरकार अब सी महदर को मौत की साह सुनाएगी तो ये बड़ी अपडेट आजी दोसों कि भारस से जाते ही सी महदर को जो है मौत की साह सुनाएगी यानि फासी सी महदर को दी जाएगी इसी वीद बढ़ते दोस्त अगली कमारी के ओर तो वाबरी मजजित के बाद अब उत्तर प्रदेश में एक और मजजित पर बने का राम मंदिर कोट ने दिया आदेश ज़दोस आपको उतादें कि वाबरी मजजित के बाद अब उत्तरपडेश की एक और मजजित को तोड़कर राम मंदिर बनाने की तयारी चल लई है और कोट ने ऐसा ही आदेश दिया है दरसलाब कोट आदें कि वाबरी मजजित की जहांपर जाँच करने का आदेश कोट ने सुनाया था उसके बाद वाबरी मजजित को तोड़कर राम मंदिर बनाई गया उसी तरह से अब ग्यानबापी मजजित में भी बरांट सी के कोट ने ग्यानबापी मजजित के जाँच के आदेश दिये हैं और उम्मी जितायारी की जाँच के बाद इसको भी तोड़कर मंदिर बनाने के आदेश दिये जाएंगे दरसला आपको दादने की ग्यान बापी मजजित मामले में बराण सी कोट ने आज बड़ा फैसला सुनाया है कोट ने मजजित परिशर के ASI सर्वे की जाज़दी है मुसलिम पक्ष ने सर्वे कराने का ब्रोथ किया है कोट के फैसले के अनुसार बिबादि छेतरों को छोड़कर पूरे परिशर का सर्वे होगा इस मामले में हिंदू पक्ष की नुमायंदी की कर रहे है बकील बिस्टू संकर जैन ने कहा कि मुझे बताया है कि मेरी एपलिकेशन मंजुरू कर ली गई है और अदालत ने बजू टेंक को छोड़कर जिससे सील कर दिया गया है ग्यान वापी मजजित परसर का ASI सर्वे कराने का निर्देश दिया है तो ये बड़ी अपडिट आई दोस्तों कि मुस्लिम पक्ष ने इसका ब्रोथ किया करवार सुबास से ही सीमा के घर के भाहर मीडिय कर्मियों का जमावडा लगा हुआ है सब सीमा से यही जानना चाहते हैं कि ATS उसने क्या क्या पूछा क्या सीमा सब को सच बोले ही है उसके बयानों में कोई पुरोदाबास है अगर सीमा को बाबस भेदी जाएगा तो उसके साथ क्या होगा वहीं आपको दाले कि सीमा हैदर पाकिस्तान बाबस जाना नहीं चाती है उसने उत्तर परदिस्क मुखमंद्री और प्रधानमंती मोदी से नाइट देने की गुहाल लगाई है सीमा हैदर ने काया कि प्रधानमंती मोदी और योगी अधितनात उसे भारत की नाइट दें और उसे पाकिस्तान ना भेजें लेकिन मोदी सरकार उसकी बात ना सुनती वे उसे पाकिस्तान डिपोर्ट करने की त्यारी कर रही है इसी विद बर तो दोस्त अगली ख़वर के ओर तो खालिस्तानी आतंकी ने अमिश्या की हत्या करने की दी धमकी मोदी सरकार में मचा हलकम जदोस्वापको दादे की केंदरी ग्रह मंत्री अमिशा और विदेश मंत्री एजय संकर को एक खालिस्तानी आतंग की संक्टने जांसे मानने की दमकिरी है जिससे मोधी सरकार की मुश्कले बढ़ गई हैं एक बीडियो संदेश में अमरीका में बैठा पिर्ती बंदित संक्टन सिक पोर्ट जेस्टिस का आतंगवादी जी एस पनूने दोनों नेताओं के अलाबा कनाडा में भारती उच्चेयुक संजे कुमार बर्मा की विदेश यात्रा के बारे में जानकाई देने वाले 125 अमरीकी डॉलर का इनाम की घुसना कंड करके इन दोनों को जान से माने की दमकी दी है वहीं आपको दादे के ये आतंगी संक्टन भारत में बैन है लेकिन ये लगातार भाट के ख़ब जहर उगलता है इसी विद पर तो दोस्त अगली ख़बर के और तो भीम आर्मी चीप चंदर सेकर आर एलडी के टिकट पर लड़ेंगे लोगसवा का चुनाब जदोस्त आपको दादे की ओम पिरकास राजबर के बीजेपी में सामिल होने के बाद अब उत्तर पिडेस में नए समीकरन बन नए है दरसले आपको दादे की लोगसवा चुनाब से पहले अब आर एलडी ने बड़ा एलान क्या है दरसला आपको दादे की RLD चीप जन्द चौदी ने एलान किया है कि भीम आर्मी चीप चंद सेकर आजाद रावन RLD के टिकट पर आने वाले समय का लुक्सवा चुनाव लड़ेंगे और वो संसर जाएंगे वहीं आपको दादे की उनके स्वयान के बाद पूरे उत्तर प्रडेस में हनकम मचा हुआ है और उम्मी जतायारी की RLD और भीम आर्मी चीप का गणबंदन दोया 24 के लुक्सवा चुनाव में होगा समाजबादी पार्टे को इससे दरकिनाल किया जा सकता है तो ये बड़ी अपडेट आ दी दोस्तों इसी वीच पर तो दोस्तों अगली खबर के ओर तो सीमे हैदर के बाद नेपाल सीमा से चीनी नागरिक भारत में कर रहा था गुसवैट जासूसी के आरोप में गरबदार जदोस्तों आपको दादे की सीमे हैदर के बाद अब नेपाल सीमा से एक चीनी नागरिक भी सीमे हैदर की तरह अबैद रूप से भारत में घुसवैट कर रहा था लेकिन इसको B.S.F. के जवानों ने गरबदार कर लिया दरैसलाप को दादे की इस भाक्ती को जासूसी के संदे में बाडर परी गरबदार की आगा है दरैसलाप को दादे की 49 साल इस भाक्ती की उम्र बता जा रहा रही है और बुद्वार को ये नेपाल की सीमा से भारत में प्रवेस कर रहा था जिस तरह से सीमे हैदर ने प्र drawn कि आब एद रूप से उसी तरह से ये पिरवेश कर रहा था लेकिन सी में है दर जो है बारतिय सरकार को चकमा देकर भारत में उसने की हिम्मत कर पाई लेकिन इसको वही पर ग्रबदार कर लिया गया इसी भी बढ़तों दोस्त अगली ख़़र के ओर तो हिंदू देवी देपताओं के नाम पर मुस्लिम संचाल को द्वारा चलाये जारे होटलों के ब्रोद में बैठे स्वामी यस्वी महराज जद उस आपको दादें कि कट्टरबादी हिंदू पहचान रखने वाले स्वामी यस्वीर महराज पिछले 20-22 दनों से एक अभियांचे लखे हैं जिसमें स्वामी यस्वीर महराज ने आरोप लगाया है कि मुझफवर नगर के एनेचे 58 दिल्ली देहरदू नेजनल हाईवे पर हिंदू देवी देपताओं के नाम और फोटू लाकर मुस्लिम समाज के लोगो दारा होटल दावे चलाया गारे हैं जो यहां से उजनने वाले यायत्यों को गुम्रा कर रहे हैं काबड यात्रा से पहले पिर्शास अंद्वारा इन सभी होटलों को बंद कर दिया गया था लेकिन काबड यात्रा के बाद अब यह होटल फिर दोवारा सुल गए हैं जिसके बाद सुकुरवार को स्वामी एसबीर महराज लादिकारी कारयले पर पहुंची और अपने समर्दोगों के साथ भू करताल पर बैट गए स्वामी एसबीर महराज ने पहले अलान किया था कि हाईवे पर इस ते चंडी का डावे से घटा होगा रोटलों पर जाकर बिर्मन करेंगे और उनके बोर्ड उतरवाद का काम करेंगे लेकिन फिर उन्होंने अपने कारक्रम में बदलाब कर दुए जिलादिकारी कारयले पहुंचकर अपना अंतन सुरू कर दिया विर्शासन ने भी एतियातन के तौरपट चंडी का डावे पर भारी पुलिस बलते नात कर दिया तो ये बड़ी अपनी अपनी तारी दोस्तों लिखवर के ओड़ तो संसद में मोधी सरकार ने दी जानकारी देश में मुसल्मानों की आबादी 20 करोड जदोस्तों आपको दादें कि देश भर में मुसल्मानों की आबादी पर केंदर की मोधी सरकार की ओड़ से संसद में बड़ा वयान दिया है इस वयान के अनुसार के वादय पॉइंट दो करोड भारत में मुसलमान थे लेकिन दो हएार 20 में अब 20 करोड मुसलमान भारत में हो गए हैं भई आपको दादे कि उम्मीद यह जटाय जा रहे थी केंदर की मूदी सरकार लगबक इसकी जानकारी पूरी देश को ना दे लेकिन मुदी सरकार पूरे देश को इसकी जानकाय दी और मुसल्मानों की संक्या बताई कि मुसल्मानों की संक्या इस समय भारत में 20 करोड है इसी वीद पर तो दोस्व अगली कबर के ओर तो विटेंड के परधार मंतरी रीसी सुनक को लगा जटका उप्चनाम में हारी पार्टी जदोस्व आप कि भे अपनी कैबिनेट में फिर बदल कर सकते हैं आपको दादे की पिछले महीने बिटेन के पूरपियम बॉरिस जॉंसन ने पार्टी गेट कांट पर संसद्य सिमीती की जाज रपोर्ट आने के वाज संसद्य की सदस्ता से इस्तपा दे दिया था वहीं उनके सयोगी के निशी सुनक दो सीटों पर हार गए हैं जुडिशियरी में कर दिये अब जुडिशियरी फैसला करेगी तो इसलिए वो इस तरकीब से अपने आपको बचाय रखना चाहते हैं और उनको छोड़ना भी नहीं चाहते हैं समाजबादी पाइड़ी को उम्मीद है कि नहीं पार आया?